नमस्कार दोस्तों, Education 24 में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि ba में back पेपर क्या होता है, ba में back कब लगता है, ba में अधिकतम कितने सब्जेक्ट में back लग सकता है, पूरा डिटेल में इस वीडियो के अंदर हम लोग जानेंगे। तो आइए देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं। दोस्तों जब आप ba फर्स्ट ईयर का या ba सेकेंड ईयर का या ba थर्ड ईयर का पेपर देते हैं और जब आपका किसी सब्जेक्ट में कम नंबर आता है तब आपका उस सब्जेक्ट में back लगता है, और जब आपका back लगता है तो उसका पेपर आप अगले साल देते हैं। यानी कि अगर आप ba फर्स्ट ईयर का पेपर देते हैं और ba फर्स्ट ईयर में अगर आपका किसी सब्जेक्ट में कम नंबर है और अगर आपका back पेपर लगा है तो इसका पेपर दोस्तों आप ba सेकेंड ईयर में देंगे। और दोस्तों अगर आपका ba सेकेंड ईयर में back लगा है तो इसका पेपर दोस्तों आप ba थर्ड ईयर में देंगे। और अगर आपका ba थर्ड ईयर में अगर back पेपर लगा है तो इसका पेपर दोस्तों आप अगले साल होने वाले ba थर्ड ईयर के पेपर में देंगे। यानी कि ba फर्स्ट ईयर में जो back लगेगा उसका पेपर आपको ba सेकेंड ईयर में देना है, और ba सेकेंड ईयर में जो back लगेगा उसका पेपर आपको ba थर्ड ईयर में देना है, और ba थर्ड ईयर में जो back पेपर लगेगा उसका पेपर आपको अगले साल होने वाले ba थर्ड ईयर के पेपर में देना है। इसको दोस्तों हम लोग एक ग्राफ के माध्यम से समझते हैं, एक रिजल्ट के माध्यम से समझते हैं। इसको ध्यान से समझने का प्रयास कीजिएगा, आपको अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा। दोस्तों यहाँ पे मैं आपको एक रिजल्ट के माध्यम से समझा रहा हूँ, ध्यान से देखिए। यहाँ पे दोस्तों एक रिजल्ट है जिसके अंदर दोस्तों आपका तीन सब्जेक्ट का पेपर हुआ है। यहाँ पे दोस्तों आपका हिस्ट्री का पेपर हुआ है, पॉलिटिकल साइंस का पेपर हुआ है और हिंदी लिटरेचर का पेपर हुआ है। यहाँ पे दोस्तों फर्स्ट सेमेस्टर और सेकेंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर का पेपर हुआ है। यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बता दूं कि सौ सौ नंबर का पेपर हुआ है। तो यहाँ पे दोस्तों आपका हिस्ट्री के अंदर फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में से बयालीस नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में सौ में से बावन नंबर आया है हिस्ट्री के अंदर। अब दोस्तों पॉलिटिकल साइंस की बात की जाए तो पॉलिटिकल साइंस में दोस्तों आपका फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में से अठारह नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में आपका सौ में से छत्तीस नंबर आया है। अब दोस्तों हिंदी लिटरेचर की बात की जाए तो यहाँ पे दोस्तों फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में से साठ नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में सौ में से छप्पन नंबर यहाँ पे आया है। अब दोस्तों फाइनल रिजल्ट की बात की जाए तो यहाँ पे दोस्तों पार्ट वन के अंदर दो सौ अंठावन है, पार्ट दो के अंदर दो सौ सत्तर है, पार्ट थ्री के अंदर दो सौ चौंसठ है और ग्रांड टोटल की बात की जाए तो यहाँ पे दोस्तों सात सौ बानवे है। और दोस्तों यहाँ पे रिजल्ट की बात की जाए तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे सप्लीमेंट्री लगा है, यानी कि यहाँ पे back लगा है। अब दोस्तों इस रिजल्ट के अंदर आपको back किस तरीके से लगा है इसको समझाता हूँ मैं। देखिए यहाँ पे दोस्तों आपका जो सब्जेक्ट है इसके अंदर आप देखते हैं और आपको पता होगा दोस्तों, पहले मैं आपको बता दूं कि जो ba का पेपर होता है उसके अंदर आपका जो पासिंग नंबर होता है दोस्तों, उसके अंदर दोस्तों आपका सौ परसेंट में से आपको छत्तीस परसेंट नंबर लाना होता है पासिंग नंबर। यानी कि अगर आपका सौ नंबर का पेपर होता है तो आपको उसमें से छत्तीस नंबर लाना होता है, और अगर आपका पचास नंबर का पेपर होता है तो उसमें से आपको अठारह नंबर लाना होता है पासिंग के लिए। तो यहाँ पे दोस्तों सौ सौ नंबर का पेपर हुआ है, तो यहाँ पे दोस्तों हिस्ट्री के अंदर इसका फर्स्ट सेमेस्टर और सेकेंड सेमेस्टर में छत्तीस छत्तीस नंबर से ऊपर है, तो हिस्ट्री के अंदर इसका नंबर ठीक है, हिस्ट्री के अंदर दोस्तों ये पास है।
उसके बाद दोस्तों हिंदी लिटरेचर के अंदर भी इसका 100 नंबर में से 60 नंबर आया है और 100 में से छप्पन नंबर आया है, यानी कि इसका 36 नंबर से ऊपर है 100 सौ नंबर में से। तो दोस्तों यहाँ पर भी ये पास है। लेकिन दोस्तों इसका जो पॉलिटिकल साइंस का पेपर हुआ है इसके अंदर दोस्तों फर्स्ट सेमेस्टर में छत्तीस नंबर से कम है, लेकिन सेकेंड सेमेस्टर में इसका छत्तीस नंबर है। तो यहाँ पर दोस्तों इसका जो पॉलिटिकल साइंस का जो फर्स्ट सेमेस्टर है इसके अंदर दोस्तों अठारह नंबर आने की वजह से इसका बैक लग गया है। अगर दोस्तों यहाँ पे इसका छत्तीस नंबर होता और यहाँ पर भी छत्तीस नंबर होता है तो दोस्तों इसका बैक नहीं लगता, ये पास हो जाता है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जब आपका किसी ईयर में, जैसे आपका फर्स्ट ईयर हो गया, सेकेंड ईयर हो गया, थर्ड ईयर हो गया, जब आपका बैक लगता है तो आपको उस ईयर में पास कर दिया जाता है। यानी कि अगर आपका BA फर्स्ट ईयर में बैक लगता है तो आपको BA फर्स्ट ईयर में पास तो कर दिया जाता है, लेकिन आपका जिस सब्जेक्ट में बैक लगता है उसका पेपर आपको अगले ईयर में देना होता है। यानी कि अगर आपका BA फर्स्ट ईयर में बैक लगता है तो BA फर्स्ट ईयर वाला पेपर आपको बैक वाला पेपर आपको BA सेकेंड ईयर में देना होगा, और अगर आपका BA सेकेंड ईयर में बैक लगता है तो उसका पेपर आपको BA थर्ड ईयर में देना होगा। अब दोस्तों मैं आपको एक बात और बता दूं कि आपका कम से कम कितना बैक लग सकता है, अधिक से अधिक कितने सब्जेक्ट में बैक लग सकता है। तो दोस्तों देखिए आपका कम से कम और अधिक से अधिक दो सब्जेक्ट में बैक लग सकता है। यानी कि यहाँ पे तीन सब्जेक्ट दिया हुआ है, तो यहाँ पे दोस्तों आपका पॉलिटिकल साइंस में लग सकता है, और मान लीजिए कि यहाँ पे दोस्तों अगर यहाँ पे भी नंबर कम होता तो दोस्तों यहाँ पर भी बैक लग सकता था। यानी कि अधिक से अधिक और कम से कम आपका दो सब्जेक्ट में बैक लग सकता है, दो से ज़्यादा सब्जेक्ट में आपका बैक नहीं लग सकता है। अगर आपका दो से ज़्यादा सब्जेक्ट में नंबर कम है तो यहाँ पे दोस्तों आपको फेल कर दिया जाता है, आपका बैक नहीं लगता है। इस बात को याद रखिएगा, मैं एक बार और रिपीट कर दे रहा हूँ, जब आपका दो सब्जेक्ट में नंबर कम होता है तो आपका दो सब्जेक्ट में बैक लग सकता है, लेकिन अगर आपका दो सब्जेक्ट से ज़्यादा सब्जेक्ट में नंबर कम है तो आपको दोस्तों फेल किया जाता है, आपका बैक नहीं लग सकता है। अधिक से अधिक दोस्तों आपका दो सब्जेक्ट में बैक लगेगा और कम से कम दोस्तों आपका एक या दो सब्जेक्ट में बैक लग सकता है। यानी कि कम से कम आपका एक सब्जेक्ट में और अधिक से अधिक आपका दो सब्जेक्ट में बैक लग सकता है, और अगर आपका उससे नंबर कम है तो आपको दोस्तों फेल कर देता है। इस बात को याद रखिएगा। दोस्तों आज इस वीडियो को मैं यहीं पे स्किप करता हूं और मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक के ऊपर चाहिए। Thank you दोस्तों।